नमस्कार, मैं डॉक्टर सफलता हूँ, एक कैंसर स्पेशलिस्ट हूँ amrita hospital में। आज हम बात करने जा रहे हैं कैंसर्स के बारे में। क्या आपको पता है हमारे देश में 14 लाख कैंसर पेशेंट्स हर साल डायग्नोस होते हैं और उसमें सबसे ज़्यादा परेशान करने वाली बात ये होती है कि करीब साढ़े आठ लोगों को, साढ़े आठ लाख लोगों को हम बचा नहीं पाते हैं। ऐसा क्यों? वो इसलिए क्योंकि 60 टू 75 परसेंट पेशेंट्स, मतलब 75 परसेंट patient हमारे देश में एडवांस स्टेज में डायग्नोस होते हैं, स्टेज थ्री, स्टेज फोर, ऐसे स्टेज जहाँ पे हमारे पास ट्रीटमेंट करने के लिए तो दवाइयाँ हैं पर हमेशा के लिए ठीक कर देने वाली दवाइयाँ नहीं हैं और हम थोड़ा टाइम निकाल पाते हैं और उसके बाद फिर हमारे हाथ से चीज़ें छूट जाती हैं। सो, हम क्या-क्या चीज़ें ऐसे कर सकते हैं? पहली चीज़ तो ये कि करीब 50 से 60 परसेंट कैंसर्स ऐसे हैं जिनसे हम बच सकते हैं। और ये भी है कि हम बहुत जल, अगर किसी को कैंसर हो भी जाए तो हम बहुत जल्दी उसको पकड़ सकते हैं और उसका पूरा इलाज लेके उसको हमेशा के लिए ठीक कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि हम कैंसर से कैसे बच सकते हैं। आपने तंबाकू के बारे में, उसके सेवन के बारे में सुना होगा और करीब हमारे जितने भी कैंसर्स होते हैं उसमें से 40 से 50 परसेंट कैंसर्स जितने भी होते हैं वो तंबाकू के सेवन से होते हैं। पर उसके साथ-साथ क्या आपको पता है वज़न ज़्यादा होना, उससे भी तेरह अलग-अलग तरह के कैंसर्स होते हैं। अल्कोहल का सेवन, शराब का सेवन, जिससे हमको लगता है कि लीवर का सिर्फ कैंसर होता है, नहीं, उससे भी छः से सात अलग-अलग अंगों में कैंसर्स हो सकते हैं। और साथ में हमारे पोल्यूशन है ही, प्रदूषण है, पेस्टिसाइड हम ले रहे हैं, उन सब से भी कैंसर्स हो सकते हैं। तो हमें क्या करना है, हमारी ड्यूटी क्या होती है अपने प्रति, ताकि हम कैंसर से बच सकें? पहला ये, आपको एक हेल्दी लाइफस्टाइल, जीवन शैली आपको अपनाना है। खाने पीने में ज़्यादा फल सब्ज़ी का सेवन करना है। आप कोशिश करें कि जितना आप एक्सरसाइज कर सकें, जितना आप कम गाड़ी का यूज़ कर सकें और ज़्यादा चल के जा सकें, जहाँ पे साइकिल कर सकें, आप सीढ़ी का इस्तेमाल कर सकें, ताकि आपकी हेल्दी लाइफस्टाइल मेंटेन रहे। आपके खाने में भी, जैसे हम पिछले करीब 20 साल पहले जैसे थे हमारी ज़िंदगी, जिसमें हम आ, बहुत ज़्यादा हमारा जो जीवन शैली था वो बहुत हेल्दी था, बहुत स्वस्थ जीवन शैली था, हमको वो देख सकें, हम वो कर सकें। माइक्रोवेव का सेवन थोड़ा कम कर दें। हम जिस तरह से ग्रिल चीज़ें खाते हैं, स्मोक चीज़ें खाते हैं, प्रोसेस्ड मीट खाते हैं, जैसे हम लोग वो जो आ, बहुत सारे ब्रांड्स में प्रोसेस्ड मीट चिकन होता है, वो सब, उसका सेवन हम जितना हो सके उतना कम करें। अल्कोहल का सेवन कम कर दें, तंबाकू सेवन नहीं करें, तो इन सब से हम कैंसर से बच सकते हैं। और अगर किसी को कैंसर हो भी जाए, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कैंसर करा सकती हैं, ऐसे में खुद का ध्यान रखें।
पहले तो हमें ये सोचना है कि हमें अपने शरीर की बात सुननी है। हमारा शरीर जब भी हमें कोई तकलीफ़ होता है, हमारा शरीर हमें बताता है कि कहीं कुछ प्रॉब्लम है, और हमारे साथ प्रॉब्लम है कि हम उसको नज़रअंदाज करते हैं कि अपने आप ठीक हो जाएगा, या हम उसकी जांच कराएं, पता चला कोई बड़ी बीमारी निकल आई तो फिर क्या होगा, उसका उसके प्रति कितना सारा खर्च होगा, और उसके कारण हम उसको नज़रअंदाज करते हैं और धीरे-धीरे वही चीज़ बढ़ती जाती है। सो, आपको एक तो ये है कि आपको कोई भी चेंज आए आपके शरीर में, जैसे आपके कोई गठान हो रही है और जिसका साइज़ बढ़ता जा रहा है, आवाज़ में बदलाव होगा, या आपको अगर भूख कम लगती हो, या कहीं से ब्लड जाता हो जो कि एक्सेसिव ब्लड कहीं से भी जा रहा है, शरीर के किसी भी पार्ट से जा रहा है, तो आपको उसकी जांच करानी चाहिए। अगर कभी कोई जैसे मस्सा होता है शरीर में, उसमें वो उसकी साइज़ बढ़ रहा हो तो भी उसमें कैंसर हो सकता है। किसी किसी patient को कब्ज़ी जो कभी पहले नहीं होती थी अचानक कब्ज़ी होना चालू हो गई हो, या ऐसा दस्त हो रहा हो जो कि आपने कुछ एंटीबायोटिक लिया जो नॉर्मली दस्त में हो जाता है, आपने लिया, आपने ओ आर एस लिया, पर वो इम्प्रूव नहीं हो रहा है, जो दस्त है वो बार बार होता है और चला जा रहा है, उन स, इन सब स्थितियों में आपको अपने आप को इवैल्यूएट कराना चाहिए। ये सारा कैंसर के लक्षण हो सकते हैं। लंबी खांसी, अगर किसी cancer patient, lung cancer patient है, लंबी खांसी हो, होती है, उसमें एक कॉमन सा सिम्टम होता है, बट ऐसा नहीं बोलूँगी कि खांसी हो रही है तो आपको कैंसर ही है, प्रदूषण के कारण भी होता है, टीबी के कारण भी होता है, बट आपको उन सब का इवैल्यूएट कराना चाहिए। तो ये बात रही जब आपको सिम्टम्स हो रहे हैं और आपको वो जल्दी पकड़ना हो। एक और चीज़ होती है स्क्रीनिंग। स्क्रीनिंग बहुत सारे कैंसर्स में स्क्रीनिंग अवेलेबल है, पर और बहुत सारे में नहीं। जो चीज़ हमारे देश में गाइडलाइंस में है, जो रिकमेंड किया जाता है, उसमें है सबसे पहला breast cancer screening. Breast cancer screening के लिए आपको हर साल मैमोग्राम, 40 साल की उम्र के बाद मैमोग्राम कराना चाहिए, और आप डॉक्टर से भी मिल सकते हैं हर साल एक बार। और ये भी कि ये तो हुई डॉक्टरी वाली बात, पर आपको सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशन भी आना चाहिए, उन सबके वीडियोस अवेलेबल हैं। सो सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशन आपको हर महीने करना है। एक 20 साल से उम्र की जो भी महिला होती है उनको अपना एग्जामिनेशन करना है हर महीने, पीरियड्स के 3-4 दिन के बाद, जब उनके हार्मोन लेवल्स में के कारण जो ब्रेस्ट में होने वाले चेंजेस हैं वो चले जाते हैं, उसके बाद आपको सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशन करना है। और ये चीज़ हर महीने करनी है। और हर अगर 20 से 30 साल, 20 से 40 साल की उम्र है आपकी, तो उसमें आपको हर 3 साल में जाके डॉक्टर से एक बार जांच करवानी है, और 40 साल के बाद आपको हर साल जाके डॉक्टर से जांच करानी है, प्लस मैमोग्राम कराना है। ये हुआ ब्रेस्ट कैंसर के बारे में। सर्वाइकल कैंसर, ये एक ऐसा कैंसर है जो 100% प्रिवेंट किया जा सकता है, मतलब 100% बचा जा सकता है। और क्या वो आप जानते हैं, सर्वाइकल कैंसर से हर 7 मिनट में हमारे देश में एक महिला की मौत हो रही है।
इसका, इससे बचने का तरीका है सर्वाइकल कैंसर के वैक्सीन लगाना, जो कि हमारे देश में गर्डासिल और नैनो गर्डासिल के नाम से जाने जाते हैं। और इसमें जो उम्र होती है वैक्सीन लगाने की, वो 9 से 26 साल के बीच में उम्र होती है। अगर आपकी उम्र 26 से 45 साल के बीच में भी है तो बेनिफिट थोड़ा कम होगा, पर फिर भी बेनिफिट होगा। तो आप अपने गायनेकोलॉजिस्ट या किसी कैंसर स्पेशलिस्ट डॉक्टर से मिल सकते हैं इसके बारे में और जानकारी लेने के लिए। तीसरा कैंसर होता है मुंह का कैंसर। उसके लिए भी स्क्रीनिंग है कि आप अपने मुंह का, मुंह की जांच, वो किसी ईएनटी डॉक्टर जो होते हैं, नाक कान मुंह गला विभाग के जो डॉक्टर्स होते हैं, आप उनसे अपनी टेस्ट करा सकते हैं। उसके बाद होता है एक कोलोन कैंसर की जांच। कोलोन कैंसर की जो जांच होती है उसके लिए हम कोलोनोस्कोपी, सिग्मोइडोस्कोपी इस तरह की चीज़ करते हैं, जो कि पाँच साल और दस साल के गैप में होता है। ऐसा नहीं है कि आपको हर साल करवाना है। इसके बारे में भी आप नज़दीकी किसी कैंसर स्पेशलिस्ट से मिल सकते हैं। आप कैंसर से बच सकते हैं और साथ में ये भी है कि अगर कैंसर हो जाए तो भी अगर उसको जल्द से पकड़ लें और उसका इलाज अच्छे तरीके से ले लें तो कैंसर हमेशा के लिए ठीक हो सकता है। आप कैंसर से लड़ेंगे तभी जीतेंगे, नहीं तो कैंसर आपसे जीत जाएगा। Thank you.